नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Executive Magistrate और special executive magistrate. Executive magistrate कौन होते हैं और इनको कौन अपॉइंट करता है और किस तरह से काम करते हैं। इस वीडियो में आपको पूरी तरह से मैं आपको Executive Magistrate और जो special executive magistrate होते हैं इन दोनों के बारे में आपको अच्छे से बताऊंगा, जो कि हमारे भारतीय नागरिक सुरक्षा Sanhita के Section - 14 और Section - 15 में है। इन दोनों सेक्शन में बताया गया है। जो हमारे Section - 14 है इसमें Executive Magistrate की बात की गई है और जो Section - 15 है, Section - 15 में special executive magistrate की बात की गई है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। जो Section - 14 है, Section - 14 में जो Executive Magistrate होते हैं इसके बारे में बताया गया है। जो इसका सबसेक्शन 1 है इसमें बताया गया है कि जो State Government के पास पावर होती है कि वो Executive Magistrate को अपॉइंट करे। वहां पर वो कई सारे Executive Magistrate बना देती है किसी District में, और वहां उन्हीं में से एक Executive Magistrate को क्या बना दिया जाता है, एक District Magistrate, जिसको जो कि जिसको पूरी तरह से पावर दे दी जाती है, जो कि हेड होते हैं District Magistrate. किसके हेड होते हैं District Magistrate? जो Executive Magistrate होते हैं। Executive Magistrate उनके अंडर काम कर रहे होते हैं जो District Magistrate होता है। क्योंकि आपने देखा होगा हर एक District में District Magistrate होते हैं जिनको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं डीएम, ठीक है। और एक एसडीएम भी होता है, उसको मैं आगे बताऊंगा। तो सबसेक्शन 1 में सिंपली यही बताया गया कि State Government के पास पावर होती है कि वो उनको अपॉइंट करे Executive Magistrate को। जुडिशियल Magistrate की बात इसमें नहीं की गई है। जुडिशियल Magistrate की बात मैंने पिछली वीडियो में आपको अच्छे से बता दिया था, कौन कौन उनको अपॉइंट करता है और वो कैसे बनते हैं, उनका क्या वर्क होता है। लेकिन Executive Magistrate में यही बताया गया कि यहाँ पर State Government इनको अपॉइंट करती है, जो कि सबसेक्शन 1 में सिंपली यहाँ पर यही बताया गया है। और जो इसका सबसेक्शन 2 है, सबसेक्शन 2 में यह बताया गया कि जो State Government है जो कि अपॉइंट करती है Executive Magistrate, जैसे कि मैंने अभी सबसेक्शन 1 में आपको बताया था, Executive Magistrate को अपॉइंट करती है कौन, State Government. और उन्हीं Executive Magistrate में से किसी एक Executive Magistrate को क्या बना दिया जाता है, Additional District Magistrate, जिसको हम एडीएम भी बोलते हैं, एडीएम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। हर एक District में आपको एडीएम भी मिलेंगे, जिनको हम Additional District Magistrate बोलते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है एडीएम की, Additional District Magistrate. और इनको अपॉइंट करती है State Government, State Government इनको अपॉइंट करते हैं। और एग्जीक्यूटिव जो Executive Magistrate होते हैं उन्हीं में से इनको अपॉइंट किया जाता है। और जो Additional District Magistrate होते हैं इनके पास पावर कैसी होती है, पावर इनके पास उसी तरीके से उसी तरीके से होती है जितनी पावर है एक District Magistrate के पास होती है, जो कि Magistrate होता है पूरे District का। जितनी पावर उसकी होती है उतनी ही पावर Additional District Magistrate की होती है। बस यहाँ पर उनको एक Additional बना दिया गया है ताकि वो वर्कलोड कम कर सके जो District Magistrate है उसका। जिस तरह मैंने आपको सेशन जज में बताया था, सेशन जज के जगह पर और भी होते हैं, कौन, कौन से जज होते हैं जो कि एडीजे हम बोलते हैं, जिनको Additional District जज, जिसको हम Additional District जज बोलते हैं, या फिर Additional सेशन जज वहां पर बोल दिया जाता है। तो उसी तरह से Executive Magistrate में भी यहाँ पर जो Additional District Magistrate होते हैं जो कि एक District Magistrate की जगह पर वहां पर काम कर रहे होते हैं और उनकी पावर भी उतनी होती है जितनी District Magistrate की होती है। या फिर जो State Government है उसने स्पेसिफाई स्पेसिफिकली वहां पर स्पेसिफाई किया गया है बाय ऑर्डर कि भाई हाँ आपको ये काम करना है। वहां पर वहां पर उसकी जो डायरेक्शन State Government ने दी है उसी डायरेक्शन को वहां पर वो फॉलो करके चल रहा है, वो अलग सिचुएशन हो सकती है। अगर State Government ने इस अलग तरीके से उसको बताया कि आपको ये करना है वो करना है, तो वो अलग सिचुएशन है। Additional District Magistrate होते हैं उनको उनकी उतनी पावर होती है जितनी District Magistrate की होती है। बस सिंपली सब, जो सबसेक्शन 2 है इसमें यही बताया गया है कि जो Additional District Magistrate होते हैं वो कौन होते हैं। और जो Section - 14 में ही सबसेक्शन 3 है इसमें यह बताया गया है कि जो District Magistrate होते हैं अगर वहां पर उसकी सीट खाली है, वो vacant है, मतलब कि वहां पर कोई है ही नहीं उस District में कोई District Magistrate vacant है वहां पर उस दिन, या फिर वो एब्सेंट में है जो District Magistrate है, तो वहां पर कैसे काम किया जाएगा? तो वहां पर ऐसे काम किया जाएगा, वहां पर State Government वहां पर appoint कर देगी किसी पर्सन को, पर्सन नहीं बोलेंगे हम यहाँ पर, किसी officer को वहां पर appoint करेगी। appoint करने के बाद वहां पर उसके पास ये पावर आ जाएगी कि वो District Magistrate के की तरह वहां पर काम करे और उसके पास वही पावर रहेगी जो District Magistrate की होती है। वो State Government वहां पर उसको appoint करती है, जो भी State Government ने उसको वर्क दिया है, तो वहां पर वो अपना पूरी तरह से वर्क करेगा एक District Magistrate की तरह। वो officer Executive Magistrate में से चुने जाते हैं। और सबसेक्शन 3 यहाँ पर यही बता रहा है अगर District Magistrate वहां पर नहीं है, वहां पर vacant vacant है वहां पर उसकी सीट, तो वहां पर किसी Executive Magistrate को, जहां पर उसको हम officer भी बोल सकते हैं, वहां पर State Government उनको appoint करेगी ताकि वहां पर वो अपना अपनी परफॉर्म करे ड्यूटी, अपनी पावर को यूज करे एक District Magistrate की तरह, जैसे भी उसको ठीक लगता है, तो वहां पर उसको वहां पर पूरी तरह से उसको ड्यूटी देने के लिए बोल देगी उस officer को, उस officer को appoint कर देगी State Government. तो सबसेक्शन 3 में यही बताया गया है। और जो सबसेक्शन 4 है, सबसेक्शन 4 यहाँ पर यह बता रहा है कि जो State Government है, State Government जो डिविजन्स होती है, मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बताया था एक District में काफी सारे सब-डिविजन्स बटी होती है, तो उसी सब-डिविजन में ही State Government क्या करेगी, जो सब डिविजनल Magistrate होते हैं जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एसडीएम, उनको वहां पर बनाएगी। किसी Executive Magistrate को वहां पर उसको वहां पर चार्ज दे दिया जाएगा, उसको वहां पर इंचार्ज बना दिया जाएगा उस सब-डिविजन का। उस सब उस जो सब-डिविजन है, एक ही District में काफी सारी सब-डिविजन बटी होती है, तो उसी में से किसी एक सब-डिविजन का किसी Executive Magistrate को इंचार्ज बना दिया जाता है, उसको चार्ज दे दिया जाता है कि आप सब इस सब-डिविजन के अंडर आप अपना वर्क करिए। तो वहां पर उसको पूरी तरह से उसको पावर दे दी जाती है कि आप यहाँ पर अपनी ड्यूटी को निभाइए, आप परफॉर्म करिए अपनी ड्यूटी को। और जो उसको पावर दी जाती है वो उसको उसी तरह से पावर दी जाएगी जैसे उसको वहां पर काम करना है, जैसे भी State Government ने उसको बोला है तो ये sub-division Magistrate होते हैं जिनको State Government ही वहां पर अपॉइंट करेगी। और जो सबसेक्शन 5 है, सबसेक्शन 5 में ये बताया गया कि जो State Government है, State Government डेलीगेट डेलीगेट करती है पावर्स को, किसको, District Magistrate को। जैसे कि मैंने सबसेक्शन 4 में आपको बताया था, वो वहां पर कंट्रोल करेगा कौन, District Magistrate. किसको करेगा, Executive Magistrate को, क्योंकि एक District में सबसे बड़ा अधिकारी किसको माना जाता है, District Magistrate को माना जाता है। और जो उसके नीचे काम कर रहे हैं उनको उनको क्या बोला जाएगा, उनको Executive Magistrate. और जो सब डिविजनल Magistrate होते हैं वो उसके अंडर काम करते हैं, तो वहां पर वो उनको कंट्रोल करते हैं एक किस्म से जो District Magistrate होता है। और या फिर जो State Government ने उसको जो भी उसको पावर दी गई है, जो भी उसको डेलीगेट की है पावर, या फिर जो भी डायरेक्शन दी गई है State Government की तरफ से, वो वहां पर उस ड्यूटी को निभाएगा। जो कौन निभाएगा, जो District Magistrate है। तो सबसेक्शन 5 में सिंपली यही बताया गया है। और जो सबसेक्शन 6 है, सबसेक्शन 6 यहाँ पर यही बता रहा है कि यहाँ पर State Government को यहाँ पर रोका नहीं गया अकॉर्डिंग टू लॉ। लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पर कोई उसको रोका नहीं जा रहा है कि वो किसी जो कमिश्नर ऑफ पुलिस है उसको पावर दी जा रही है Executive Magistrate की, ताकि वहां पर वो वर्क कर सके, स्पेसिफिकली वहां पर उसको वर्क दिया जाए। तो वहां यहाँ पर State Government के ऊपर कोई कंडीशन नहीं है, State Government अपॉइंट कर अपॉइंट कर सकती है कमिश्नर ऑफ पुलिस को। यहाँ पर कमिश्नर सबसेक्शन 6 में कमिश्नर ऑफ पुलिस की बात की है, किसी और अदर officer की बात यहाँ पर नहीं की गई है। तो कमिश्नर ऑफ पुलिस को भी वहां जो Executive Magistrate होते हैं उसकी पावर दी जा सकती है, जहां पर वो स्पेसिफिकली वहां पर का, काम कर सके, वर्क कर सके, जैसे भी State Government को ठीक लगता है तो वहां पर अपॉइंट कर सकती है। ये था Section - 14, जिसमें मैंने आपको Executive Magistrate के बारे में बता दिया है कि Executive Magistrate को कौन अपॉइंट करता है, वो किस तरह से वहां पर अपॉइंट होते हैं और उन वो किस तरह से वहां पर काम करेंगे, कौन किसके कंट्रोल में काम करेगा। तो ये जो था ये Section - 14 सेक्शन था। जो इससे अगला सेक्शन है वो है Section - 15। Section - 15 में बताया गया है special executive magistrate जो स्पेसिफिकली वहां पर अपॉइंट किया जाता है by the state government. Special executive magistrate भी State Government ही अपॉइंट करती है। क्या State Government किसी पुलिस officer को अपॉइंट कर सकती है? जी हाँ, बिल्कुल कर सकती है, लेकिन Section - 15 में ये कंडीशन दी गई है कि किस कौन सी रैंक के पुलिस officer को वहां पर अपॉइंट कर सकती है Executive Magistrate के तौर पर, जहां पर वो स्पेसिफिकली वर्क करे, स्पेशली वहां पर उसको एग्जीक्यूटिव पावर जो दी जा रही है, तो वहां पर वो कौन से कौन सी रैंक का पुलिस वाला होना चाहिए। तो Section - 15 यहां पर यही बता रहा है, not below the rank of the superintendent of police. मतलब कि जो एसपी होते हैं, हर एक District में आपने एसपी देखे होंगे, जो एसपी ऑफिस होते हैं जिनको हम सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होते हैं, जो कि जो एसपी होता है वो एक हेड होता है किसका, पुलिस वालों का। जो पुलिस होते हैं हर एक District में तो उनका हेड होता है एसपी, जिसको हम सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बोलते हैं। तो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को भी यहाँ पर क्या दिया जा, क्या दी जा सकती है, एग्जीक्यूटिव पावर। एक special executive magistrate उसको वहां पर उसकी पावर दी जा सकती है ताकि ताकि वहां पर वो एक स्पेसिफिकली वहां पर स्पेशली वर्क कर सके, जैसे भी State Government को ठीक लगता है उसको वहां पर अपॉइंट कर सकती है, लेकिन वो उस उसकी रैंक से नीचे का नहीं होना चाहिए, बिलो दी एसपी मतलब कि जो एसपी है वहां पर, जो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस है, उसकी रैंक से नीचे का नहीं वहां पर पुलिस officer होना चाहिए, उसके ऊपर का होना चाहिए। तो वहां पर उसको Executive Magistrate की पावर दी, दी जा सकती है, उसको special executive magistrate वहां पर उसको एक किस्म से बनाया जा सकता है। और जब उसको पावर दी जा रही है अंडर this Sanhita, जो हम Sanhita पढ़ रहे हैं, इस Sanhita के अकॉर्डिंग तो उसको वहां पर अपॉइंट किया जा रहा है, जो एसपी है, एसपी रैंक का जो पुलिस officer है, तो उसको जो पावर दी जा रही है special executive magistrate की, Executive Magistrate की जो पावर उसको दी जा रही है, तो किस लिए उसको वहां पर पावर दी जा रही है? ताकि वो पर्टिकुलर केस से रिलेटेड वहां पर काम कर सके। जो पर्टिकुलर केसेस होते हैं, जैसे भी State Government को ठीक लगता है वहां पर उसको अपॉइंट कर सकती है, लेकिन उसके पास पावर उतनी रहेगी जितनी Executive Magistrate के पास थी, जि-, जितनी की Executive Magistrate के पास होती है। एक special executive magistrate के पास जितनी पावर होती है उतनी ही उसी के पास होगी। ये नहीं कि उसके पास वो पावर नहीं है, नहीं, वहां पर वो काम कर सकता है एक special executive magistrate की तरह, जैसे कि State Government ने उसको बताया है, जैसे भी State Government ने उसको काम दिया है, जिस पर्टिकुलर पर्पस के लिए उसको काम दिया है उसका पर्पस से वो वहां पर काम करेगा। तो ये था सिंपल सा Section - 15 में कि special executive magistrate कौन होते हैं, कौन अपॉइंट करते हैं और वो पर्टिकुलर केसेस से जो, अ, के, वहां पर डील करते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा जो Section - 14, Section - 15 है, ये दोनों सेक्शन जो Executive Magistrate के बारे में बात करते हैं, इससे रिलेटेड आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपको कोई, कोई डाउट रह गया आपका, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको डेली की नोटिफिकेशन मिलती रहे, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, इससे आपको डेली की नोटिफिकेशन जरूर मिलेगी। तो मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.